हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं रेलवे अप्रेंटिसशिप 2023 के अंतर्गत। मैंने पहले ही आपको बताया था कि अप्रैल में आपका अप्रैल मंथ से मेरिट लिस्ट आना शुरू हो जाएगा और फाइनली जैसे ही अप्रैल महीना का शुरुआत हुआ वैसे ही आपको मेरिट लिस्ट जारी होना भी शुरू हो गया। तो अप्रैल महीना का, अप्रैल मंथ का पहला मेरिट लिस्ट जो है जारी हो गया। धीरे धीरे करके जितने भी रेस्ट मेरिट लिस्ट है, डब्ल्यूसीआर का बात कर ले, एससीआर का, एससीआर का, एनडब्ल्यूआर का, सबका मेरिट लिस्ट आपको, अधिकांश मेरिट लिस्ट आपको आप इसी मंथ में देखने को मिलेगा। तो चलिए फाइनली वीडियो के आगे देखेंगे कि पर्टिकुलर किस डिवीजन से मेरिट लिस्ट जारी किया गया है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग इसमें पूरा डिटेल दिया गया है, कितने कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया है, कहाँ का मेरिट लिस्ट आया है, कट ऑफ कितना गया, सारा डिटेल से देखेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब नहीं किए, सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा ताकि रेलवे अप्रेंटिसशिप का पल पल का अपडेट आप सभी को मिलती रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर जरूर ज्वाइन कर लीजिए। छोटे मोटे अपडेट पीडीएफ वगैरह कंटिन्यू आपको वहां पे देखने को मिलते रहते हैं। इसके साथ साथ ये जो मेरिट लिस्ट है आपको व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो सीधे चलते हैं इसके ऑफिशियल मेरिट लिस्ट पे। तो देखिए जैसा कि आप सभी देख रहे हैं इसके ऑफिशियल मेरिट लिस्ट पे हम आ गए हैं। मेरिट लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो इसका ऑफिशियल साइट पे भी जाके आप मेरिट लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हो। और ये जो मेरिट लिस्ट आपका रिलीज किया गया है RWF rail wheel factory, ठीक है, रेल व्हील फैक्ट्री के तरफ से आपका अप्रेंटिसशिप आया था। अगर पोस्ट का बात किया जाए तो एक सौ बानवे पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन निकाला गया था और फाइनली इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग मेरिट लिस्ट पब्लिक कर दिया गया है। हालांकि इसमें जितने कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया है, जितना वैकेंसी था उतना कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड नहीं, नहीं किया गया है। मुझे तो एक बात यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा है कि रेलवे इतने कम कैंडिडेट को क्यों शॉर्टलिस्टेड कर रहा है। हम आपको आगे बताएंगे कि कितने कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड हुए हैं। अब बात रहा कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो वेन्यू है वो अभी तक यहाँ पे क्लियर नहीं हुआ है, पर जैसा कि मुझे लगता है कि इसी वेन्यू पे आपको अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग जाना होगा। General manager office, personnel department, Bengaluru, Yelahanka, यहीं पे आपको जाना होगा। पर अब देखिए कंफर्म नहीं है, जितने कैंडिडेट यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड हुए हैं उन सभी को मेल के माध्यम से अपडेट किया जाएगा। तो जिसके पास भी मेल आएगा हमें जरूर जरूर फॉरवर्ड कर दीजिएगा। व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो profit study two two at zero Gmail dot com पे भी फॉरवर्ड कर सकते हैं ताकि आपके भेजे गए एक सिंगल संदेश से हम सभी कैंडिडेट को इन्फॉर्म कर सकें। चलिए यहाँ पे आपको बताया गया है कि in response to the to office notification number आपका डेटेड इक्कीस तीन दो हजार तेईस, inviting application for engagement of trade apprenticeship during the year 22 and 23 under the apprenticeship rate 1961. The under maintained candidate have been selected to undergo training in various designated trade in rail wheel factory based on the percentage of marks obtained by this candidate in matriculation examination against the quota Of seat as indicating below. तो सबसे पहले हम आपको यहाँ पे क्लियर कर देते हैं, कट ऑफ तो बहुत कम गया। कट ऑफ कम जाने का रीजन है क्योंकि यहाँ पे सिर्फ ऐसे ही कैंडिडेट फॉर्म भर सकते थे जिनके पेरेंट्स रेलवे में सर्विस करते हैं, सिर्फ उन्हीं बच्चों के लिए भर्ती निकाला गया था। और अगर आप यहाँ से अप्रेंटिसशिप करते हो तो आपको बीस परसेंट का कोटा भी मिलेगा, मैं पहले ही क्लियर कर दे रहा हूँ, नहीं तो फिर बाद में आप पक्का पूछोगे कि इसमें बीस परसेंट का कोटा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो हंड्रेड परसेंट आपको मिलने वाला है। अब बात करते हैं यहाँ पे मेरिट लिस्ट वगैरह में देख लीजिए, तो सबसे पहले आपको सीरियल नंबर दिखेगा, नेम ऑफ द कैंडिडेट दिखेगा, जो कास्ट से आप बिलोंग करते हो कास्ट, और यहाँ पे आपका टेंथ के आधार पे सिलेक्शन हुआ है। कौन सा परसेंटेज? सिर्फ टेंथ के परसेंटेज के आधार पर, टेंथ प्लस आईटीआई कंसीडर नहीं किया गया, ओनली टेंथ में आपका परसेंटेज के आधार पर सिलेक्शन किया गया। और रिमार्क आप देख लीजिएगा कि कौन सा सीट वगैरह आपको यहाँ पे मिला है। एक एक करके नाम मिलाएंगे तो सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा फीटर, फीटर में अगर टोटल बात करेंगे तो यहाँ पे उन्नीस कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया। कट ऑफ देखिए, हाईएस्ट कट ऑफ आपका sixty eight point four zero cut off गया है। हालांकि कट ऑफ कम जाने का रीजन है, मैंने पहले ही आपको बता दिया कि रेलवे एम्प्लॉय वार्ड के जितने भी यहाँ पे बच्चे थे सिर्फ वही कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म की, जनरल वाले को यहाँ पे मौका नहीं दिया गया। ठीक है, तो ये सारा आपका कट ऑफ वगैरह है, सारा जितने कैंडिडेट को यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड किया गया है, फीटर से उन्नीस कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं तो मैकेनिस्ट से देख सकते हैं, मैकेनिस्ट से मात्र एक कैंडिडेट है। और एमएमवी से बात करेंगे मोटर मैकेनिक व्हीकल से, तो यहाँ पे भी एक कैंडिडेट है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं कट ऑफ देख लीजिए forty fifty nine point five two mechanic motor vehicle से। और यहाँ पे बात करते हैं तो फिफ्टी सेवन पे आपका सिलेक्शन हुआ है मैकेनिक से। चलिए टर्नर से अगर बात करते हैं तो टर्नर में देख सकते हो यहाँ पे जो कट ऑफ गया है थोड़ा सा आपको ज्यादा देखने को मिल रहा eighty two point three three। सोच लीजिए टेंथ के आधार पर सिलेक्शन हुआ फिर भी टर्नर का कट ऑफ बहुत ही ज्यादा है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं इलेक्ट्रीशियन के अंतर्गत, तो इलेक्ट्रीशियन में भी आपको हाई कट ऑफ देखने को मिल रहा। हालांकि इंप्लॉयमेंट एक्सचेंज के रिगार्डिंग यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है फिर भी यहाँ पे कट ऑफ आपको ज्यादा देखने को मिल रहा है। देखिए एट्टी थ्री परसेंट पे आपका सिलेक्शन हुआ है ओबीसी का। अनरिजर्व बात करेंगे seventy nine point three six, तो कट ऑफ थोड़ा सा आपको इलेक्ट्रीशियन में हाई देखने को मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स में कट ऑफ देख लीजिए, तो इसमें आपको seventy four point one zero, seventy one point five two, sixty nine point four four, तो ये कट ऑफ आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं, तो फाइनली इतना ही था जितने कैंडिडेट को यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड किया गया। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अभी तक आपको डीवी का डेट यहाँ पे जारी नहीं किया गया है कि पार्टिकुलर आपको किस डेट में जाना है, कहाँ जाना है, वो आपको मेल के माध्यम से यहाँ पे अपडेट किया जाएगा। अब बात करते हैं कि जो एक सौ बानवे पोस्ट पे आपका नोटिफिकेशन निकाला गया था, पर इस मेरिट लिस्ट में मात्र आपका चौवन कैंडिडेट है। बिल्कुल आप सही सुन रहे हो, मात्र चौवन कैंडिडेट है। तो कहने का मतलब है कि एक सौ अड़तीस सीटें अभी भी खाली है। अब रेलवे ऐसा क्यों की क्यों एक सौ अड़तीस सीट अभी भी खाली रखी है, वो तो ऑफिशियली जानकारी अभी तक यहाँ पे नहीं है, पर रेलवे को ऐसा करना चाहिए कि एक साथ जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे सभी का मेरिट लिस्ट जारी कर देना चाहिए। ठीक है, पर अभी भी एक सौ अड़तीस सीट यहाँ पे खाली है, तो सेकंड मेरिट लिस्ट भी आ सकता है। बाकी देखिए रेलवे का मर्जी जारी करे या ना करे, क्योंकि बहुत सारे सीटें ऐसे भी इधर उधर हो जा रही है। अभी जो ताज़ा खबर हम आपको हम बता रहे हैं कि बहुत सारे सीटें आपको इधर उधर हो जा रही है जिसका कोई भी यहाँ पे गिनती नहीं है। आप सोचिए कि एक सौ बानवे पोस्ट पे नोटिफिकेशन आया था, मात्र चौवन पोस्ट ही, मात्र चौवन कैंडिडेट को ही शॉर्टलिस्टेड किया गया। एक सौ अड़तीस सीट अभी भी खाली है, तो एक सौ अड़तीस सीट गया कहाँ? ठीक है, देखते हैं कि इसका सेकंड मेरिट लिस्ट आता है या फिर नहीं आता, पर हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि आना चाहिए। तो चलिए इसी तरह का अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा। इसके रिगार्डिंग आपके मन में जो भी डाउट होगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।